हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि binance we to पे T P S L and T S L के साथ ऑर्डर कैसे डालते हैं। तो उससे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ, ये NextLevelBot हमारी वेबसाइट है। आपको यहाँ पर आके अकाउंट बनाना है, एपीआई ऐड करनी है और इसके ऊपर पूरी वीडियो बना रखी है, जो प्लेलिस्ट है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप उसे देख के जो इस ऑर्डर को लगाने से पहले की प्रोसेस होती है उसे कंप्लीट कर सकते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं हम binance पे और आप ये देख सकते हो मैं binance testnet का यूज़ कर रहा हूँ। आप binance testnet का यूज़ करके इस चीज़ को चेक कर सकते हैं। उसके बाद binance फ्यूचर रियल आप यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं अब हम इधर और आपको यहाँ दिखेगा सेंटेक्स पेज, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आप इस पेज पे आ जाओगे। मैं दिखा देता हूँ आपको, आप इस पेज पे आ जाओगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मिलेगा binance सेंटेक्स और binance we to. तो आपको binance we to पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको binance पे क्लिक करना है, वन वे मोड पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके के ऑर्डर दिखेंगे। तो मार्केट ऑर्डर, लिमिट ऑर्डर पे मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ और आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ ऑर्डर विद टीपीएसएल के बारे में बताने वाला हूँ और, और फुल्ली एल्गो विद टीपीएसएल के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोनों में टीएसएल ऐड है। तो ये कैसे काम करता है पहले इन दोनों में डिफरेंट बता देता हूँ। Order with TPSL and TSL का मतलब ये कि आपने एक मार्केट ऑर्डर लगाया, उसके साथ टीपीएसएल और टीएसएल तीनों चीज़ें ऑप्शनल है, आप तीनों लगाओ या एक लगाओ आपकी लग जाएगी। और fully algo with TPSL and TSL का मतलब है कि आपकी प्रीवियस पोजीशन क्लोज होगी और नई पोजीशन ऐड हो जाएगी टीपीएसएल के साथ, टीएसएल के साथ। अगर आपने पुरानी पोजीशन बाय कर रखी जब भी क्लोज होगी, अदरवाइज बाय नहीं कर रखी तो फॉल्स हो जाएगी, नई पोजीशन ऐड हो जाएगी। तो मैं एक आपको डेमो दिखा देता हूँ ऑर्डर विद टीपीएसएल के साथ। पहले मैंने इस पर क्लिक करा, एक सिंबल लिया, सिंबल यहीं से कॉपी कर लिया। आपको ये ध्यान रखना है दोनों पेयर के बीच में स्लैश होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आपको क्वांटिटी डालनी है, मैं जीरो पॉइंट जीरो वन डाल देता हूँ और आप चाहो तो इसके अंदर परसेंटेज का यूज़ कर सकते हो, दस परसेंट बीस परसेंट। मैं अभी अमाउंट में डाल रहा हूँ, नंबर में डाल रहा हूँ, तो आपको ये देखने में आसानी होगी। बाय पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। तो मैं टीएसएल के बारे में बाद में बताऊंगा, पहले आपको Stop loss और टारगेट के बारे में बता देता हूँ। तो Stop loss में मैं डाल देता हूँ पाँच सौ डॉलर और यहाँ भी डाल देता हूँ टारगेट में पाँच सौ डॉलर। अब दोनों एक काम कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। पहले जनरेट कर देता हूँ। जनरेट करने के बाद ये हमारे पास सेंटेक्स जनरेट हो गया और दोनों काम कैसे करते हैं ये बता देता हूँ। सपोज मानो आपका अलर्ट बीस हज़ार डॉलर पे ट्रिगर होता है। जिस टाइम अलर्ट ट्रिगर होता है उस टाइम जो करंट प्राइस चल रहा है मार्केट का बीस हज़ार चल रहा है। तो आपके बिड जो Stop loss है बीस हज़ार में से पाँच सौ माइनस हो गया, उन्नीस हज़ार पाँच सौ पे आपका Stop loss लग जाएगा। ऐसे ही आपके बीस हज़ार में पाँच सौ ऐड होंगे, बीस हज़ार पाँच सौ पे आपका टीपी लग जाएगा। ये बाई साइड का सिनेरियो बताया मैंने आपको, सेल साइड में रिवर्स हो जाएगा। तो बाई साइड में हम माइनस करते हैं एसएल को और टीपी को प्लस करते हैं, और सेल साइड में प्लस करते हैं टीपी को और सेल साइड में टीपी को प्लस करते हैं और सॉरी टीपी को माइनस करते हैं और एसएल को प्लस करते हैं। इस तरीके से काम करते हैं।
तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ इस सेंटेक्स को, Tradingview पे चलता हूँ। Tradingview पे जाने के बाद आप किसी भी इंडिकेटर का यूज़ कर सकते हो। मैं हॉरिजॉन्टल लाइन ले ले रहा हूँ एज अ रेफरेंस के लिए, और मैंने ये अलर्ट्स बनाया। अलर्ट्स बनाने के बाद इधर मैं नाम डाल देता हूँ ऑर्डर, टेस्ट ऑर्डर नाम डाल देता हूँ इसका, आप कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैं सेंटेक्स ऐड कर देता हूँ। सेंटेक्स ऐड करने के बाद मैं क्रिएट कर देता हूँ। अब आप देखोगे कि राइट साइड में मेरा एक सेंटेक्स बन जाएगा, ये बन गया। अब जो भी अलर्ट्स आएगा अलर्ट्स लॉग में आपको राइट साइड में शो होगा। मैं आपको एक ऑर्डर डाल के दिखा देता हूँ। उससे पहले आप यहाँ देख लीजिए जो प्राइस चल रहा है टेस्ट नेट पे, और यहाँ आप देखोगे पोजीशन जीरो है और ओपन ऑर्डर जीरो है। तो मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ आपके सामने। जैसे ही मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ पर अलर्ट्स लॉग बनेगा, और अगर हम इधर जाएंगे तो ये पोजीशन एक आ गई और ये ओपन ऑर्डर आ गया। ओपन ऑर्डर ये आपका take profit and stop loss है, और पोजीशन जो आपकी पोजीशन आई है। तो अगर आप ओपन ऑर्डर को देखोगे तो यहाँ पर इसका प्राइस आया है, तो आप देखोगे कि पाँच सौ डॉलर इन्होंने प्लस माइनस करके लगा दिया होगा। ये तो लग गया टी पी एस एल। अभी के लिए हम क्या करते हैं, इसे क्लोज कर देते हैं। मैनुअली क्लोज कर रहा हूँ मैं, क्लोज करा, और अब हम लगाते हैं टी एस एल के साथ इस ऑर्डर को। तो हमने सेंटेक्स जिस तरीके से बनाया था उसी के अंदर हम टी एस एल ले लेते हैं। ये टी एस एल कैसे काम करता है पहले मैं आपको वो समझा देता हूँ। जरूरी नहीं आप टी पी और एस एल डालो, आप खाली टी एस एल भी डाल सकते हो, खाली एस एल भी डाल सकते हो और खाली टारगेट भी डाल सकते हो। आप चाहो तो तीनों को डाल सकते हो। तो जो टी एस एल है वो काम करता है। मैं आपको अगर इधर ले जाऊं तो अगर आप इनका टी एस एल देखोगे तो अगर आप टी एस एल ऑर्डर लगाओगे तो इसके अंदर ये आप देखोगे, आ, मैं ले जाता हूँ इसके ऊपर आपको, इसके अंदर ये शो नहीं कर रहा, हाँ ये शो करा। तो इसके अंदर आप देखोगे जीरो पॉइंट वन से टू पाँच परसेंट, मतलब ये कह रहे हैं कि आप जो भी वैल्यू डालोगे वो इस बीच में होनी चाहिए परसेंटेज की टी एस एल की, इससे ज़्यादा आप नहीं डाल सकते, इससे कम आप नहीं डाल सकते। तो जो भी आप नंबर डालोगे वो परसेंटेज में होगा। सपोज मानो मैंने वन डाला तो ये टोटली परसेंटेज में होगा कि एक परसेंट का टी एस एल लगेगा मेरा। और ये टी एस एल के साथ मैंने Stop loss पहले ही लगा रखा था, टारगेट पहले ही लगा रखा था। एक्टिवेशन प्राइस क्या काम करता हूँ मैं आपको बाद में बताता हूँ, पहले एक बार टी एस एल के साथ ऑर्डर डाल के दिखा देता हूँ। मैंने कॉपी करा और इस ऑर्डर को मैं इधर गया और ये मैंने एक फिर से अलर्ट्स बनाया और अलर्ट्स तो बना हुआ था उसी को एडिट करा और सेंटेक्स को रिमूव कर दिया जो मेरे पहले वाले सेंटेक्स थे, और नए सेंटेक्स को ऐड करके मैंने इस सेंटेक्स को डाला, क्रिएट करा। अब क्रिएट करने के बाद आप देखोगे यहाँ पर कोई भी ऑर्डर नहीं, पोजीशन जीरो, ओपन ऑर्डर जीरो। तो मैं इस ऑर्डर को फिर से ट्रिगर कराता हूँ। जैसे ही मैं ट्रिगर कराऊंगा राइट साइड में अलर्ट्स लॉग बनेगा, ये अलर्ट्स लॉग बनेगा, बन गया। और इधर आप देखोगे तो यहाँ पर ओपन ऑर्डर एक आ गया और तीन ऑर्डर आए। तो इसमें एक पहले दो आए थे, अब ओपन ऑर्डर में तीन है, तो क्योंकि एक टी एस एल है। आप अगर देखोगे तो टी एस एल है और टी एस एल हमारा कंटिन्यू करंट प्राइस से एक्टिवेट हो चुका है। तो इस तरीके से हमारा टी एस एल चल रहा है। पर अब अगर आपने देखा होगा तो इसके अंदर आप देखोगे कि यहाँ पर जैसे मैंने टीएसएल को ऑन करा तो एक्टिवेशन टीएसएल ऑप्शनल है, ये ओपन हो गया। ये आपको ट्रेड आपका टेस्ट नेट भी आपका binance भी देता है। तो ये होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सपोज मानो बिटकॉइन का प्राइस बीस हज़ार डॉलर चल रहा है और आपने एक परसेंट का टीएसएल लगाया, आपने वन वैल्यू डाली, एक परसेंट से ट्रेल होना शुरू हो जाएगा। पर कई लोग हैं वो चाहते हैं कि भाई मेरा टीएसएल बीस हज़ार प्राइस चल रहा है, इक्कीस हज़ार डॉलर प्राइस जाए, उसके बाद मेरा एक परसेंट का टीएसएल ट्रेल करना शुरू करे। तो इसके लिए आपको जो यूज़ करना होता है वो एक्टिवेशन टीएसएल जो ऑप्शन होता है इसका यूज़ करना होता है। यहाँ पर आपको जैसे आपने वन डाला था, उसके बाद एक हज़ार डॉलर डाल देता हूँ, तो जो भी करंट प्राइस होगा उसमें एक हज़ार डॉलर और ऐड हो जाएंगे। जैसे कि अभी का जो प्राइस चल रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ, तेईस हज़ार पाँच सौ कुछ चल रहा है, तो इसमें एक हज़ार और हो जाएंगे तो चौबीस हज़ार प्राइस हो जाएगा। जैसे ही चौबीस हज़ार प्राइस जाएगा, चौबीस हज़ार समथिंग प्राइस जाएगा, उसके बाद मेरा ट्रेल शुरू होगा और यहाँ पर आपको प्राइस भी दिखेगा कि एक्टिवेशन टीएसएल प्राइस क्या है। अभी के लिए मैं इस ऑर्डर को क्लोज करता हूँ। जैसे क्लोज करूँगा सारे क्लोज हो जाएंगे। अब मैं इस ऑर्डर को डाल के दिखा देता हूँ। मैंने कॉपी करा सेंटेक्स और कॉपी करने के बाद मैं TradingView पे चलता हूँ और TradingView पे चलने के बाद मैं इस ऑर्डर को लगा देता हूँ। जैसे मैंने सेंटेक्स को चेंज करा और ट्रिगर कराने गया तो जैसे ट्रिगर होगा आपको पता है राइट साइड में अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आया और अगर हम इधर जाएंगे तो यहाँ पर ये आ गया। तो अगर आप देखोगे तो चौबीस हज़ार तीन सौ से अगर जो प्राइस चल रहा था उससे एक हज़ार डॉलर इनने वो लगा दिया। तो जो प्राइस है ये आपको अभी दिख रहा है, जो उस ये टेस्ट नेट का प्राइस है, रियल प्राइस नहीं होता, बहुत डिफरेंट प्राइस होता है। आप टेस्ट नेट और रियल को देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, और बट कैलकुलेशन देखोगे तो इनने बिल्कुल सही करी होगी, जो इसको प्राइस मिला उसके हिसाब से इनने टीएसएल लगा दी। होप आपको पता चल गया होगा टीएसएल कैसे काम करता है विथ एक्टिवेशन प्राइस। तो ये तो इस तरीके से ऑर्डर लगाता है। अब मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। ये ऑर्डर ही लगाएगा कि पुरानी पोजीशन को क्लोज नहीं करेगा। बट अगर हमें पुरानी पोजीशन को क्लोज कराना है और नई पोजीशन के साथ T P S L T S L लगाना है तो इसके लिए हम जो यूज़ करते हैं वो करते हैं fully algo with T P S L and T S L. तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और ये सारी चीज़ें पहले से ऐड है इसके अंदर। तो मैं दोबारा से आपके सामने एक ऑर्डर बना के दिखा देता हूँ। मैं binance पे गया, वन वे मोड गया, फुल्ली एल्गो वाला ऑप्शन मैंने चूज़ करा, fully algo with T P S L, add symbol डाला, क्वांटिटी में जीरो पॉइंट जीरो वन डाल देते हैं, जीरो पॉइंट जीरो वन, बाय पे क्लिक करा। अब यहाँ पर ये ऑप्शन है, तो अभी इसके अंदर मैं टीएसएल नहीं दिखाऊंगा आपको क्योंकि शॉर्ट में दिखाऊंगा। टीएसएल का मैंने काम दिखा दिया आपको। अब मैंने ये डाला और ये डाला पाँच सौ पाँच सौ डॉलर और ये कॉपी कर दिया। तो ये मेरा बाय का ऑर्डर है। अब मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ आपके सामने। मैंने अलर्ट्स को एडिट करा और इधर गया और इसके अंदर इस ऑर्डर को ट्रिगर कराया। जैसे मैं ट्रिगर कराऊंगा बाय साइड का ऑर्डर, ये अलर्ट्स आएगा, इधर वेट करते हैं, अलर्ट्स आया और बाय साइड का ऑर्डर यहाँ लग जाएगा। ये बाय साइड का ग्रीन में प्राइस है तो समझ जाना बाय साइड, और इसका टीपीएसएल लग। अब क्या होगा कि मेरे पास एक पोजीशन लगी हुई, पर इसके साथ क्या हुआ था, पुरानी पोजीशन क्लोज भी हुई थी, पर मेरे पास कोई पोजीशन थी नहीं, तो इन्होंने फॉल्स कर दिया, अपना ऑर्डर लगा दिया टीपीएसएल के साथ। बट अब मेरे पास एक बाय साइड की पोजीशन अगर आप देखोगे और इसके टीपीएसएल है। अब जैसे ही मैं इस सेंटेक्स पे जाता हूँ और दोबारा से आप बना सकते हो, मैं शॉर्ट में बना रहा हूँ, मैं सेल पे क्लिक कर दूंगा तो ये सेल का सेंटेक्स बन गया। तो मैंने जनरेट करा, कॉपी करा और एक अलर्ट्स और बना लेता हूँ मैं आपके सामने। इधर गया, एक लाइन और ले लेता हूँ, इस लाइन का कलर मैं रेड कर देता हूँ क्योंकि सेल का है, और मैंने इस सेंटेक्स को डाला। तो स्क्रीन का साइज छोटा हो गया, मैं इसे थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। तो मैंने इस सेंटेक्स को डाला और साथ में इधर लिख दिया सेल टेस्ट ऑर्डर और क्रिएट कर। तो अब आप देखोगे मेरे पास बाई की साइड की पोजीशन है, और जैसे मैं इसे ट्रिगर कराने जाऊंगा, मैं ट्रिगर करा देता हूँ, पहले मैं इसे नीचे लेके आता हूँ, रेड वाले को ट्रिगर कराता हूँ। जैसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ अलर्ट्स आएगा और वेट करते हैं हम अलर्ट्स का। तो कैंडल थोड़ी सी नीचे बन गई, दोबारा से ट्रिगर करा देते हैं क्योंकि अलर्ट्स ट्रिगर ही नहीं हुआ। तो मैं बिल्कुल कैंडल के फ्रंट पे रख देता हूँ लाइन को। आप जो काम करोगे इंडिकेटर के भी आप करोगे तो आपके तो अलर्ट्स आते रहेंगे। तो अलर्ट्स लग गया मेरा। अब इसे मैं थोड़ा सा नीचे ले आता हूँ, दोबारा से ट्रिगर ना हो जाए। तो अगर देखोगे पहले ये ग्रीन था, अब ये रेड हो गया और इसके जो टीपीएसएल है वो भी चेंज हो गया। तो इनने पुरानी पोजीशन को क्लोज करा, नई पोजीशन ऐड कर दी। इस तरीके से फुल्ली एल्गो विद टीपीएसएल काम करता है और ऑर्डर विद टीपीएसएल इस तरीके से काम करता है। आई होप आपको पता चल गया होगा। Thank you for watching this video and bye.